Hello students, this is Srishti Upadhyay from Praxis Vidyapeeth Rudhauli. बच्चों, आज के वीडियो लेक्चर में हम लोग बात करेंगे साइंस का चैप्टर नंबर 11 जिसका नाम है Weather and Seasons. तो आपको मैंने बताया था वेदर मीन्स क्या होता है, मौसम, सीजन मीन्स भी होता है मौसम, बट दोनों में बेसिक अंतर क्या है, दोनों में डिफरेंस क्या है, इस बात पे हम लोग आगे चैप्टर में डिस्कस करेंगे। सो नाउ लेट्स स्टार्ट, पढ़ते हैं चैप्टर को। The weather of a place may change from time to time. यहीं से अंतर देखिएगा, किसी भी जगह का जो वेदर होता है, जैसे मौसम इसको भी कहेंगे, मौसम सीजन को भी कहेंगे, लेकिन जो वेदर होता है बेटा, ये टाइम टू टाइम समय के साथ साथ बदलता रहता है। जैसे आप सुबह देखते हैं, सुबह धूप निकलती है, सुबह क्या होगा, थोड़ा सा ठंडक रहता है, दोपहर में धूप तेज हो जाती है तो ठंडक कम हो जाता है, है ना। शाम को हम देखें अचानक से बारिश होने लगे तो क्या हो गया, रेनी वेदर हो गया, ठीक है, बारिश होने लगा। तो थोड़े टाइम के लिए जो वेदर कंडीशन रहता है, यानी कि ऐसा कंडीशन, एटमॉस्फेरिक कंडीशन हम कह सकते हैं, एटमॉस्फेयर की वो अवस्था जो थोड़े टाइम के लिए होती है, हमेशा हमेशा चेंज हो जाती है, उसे कहते हैं बेटा weather. It may change during the same day और over a few days. ये एक ही दिन में कई बार चेंज हो सकता है। जैसे सुबह देखते हैं हम लोग, अभी ठंड के टाइम में कोहरा है, है ना, दोपहर होने पे धूप हो जाता है, शाम को फिर ठंड हो जाती है, नाइट में क्या होगा, फिर से कोहरा हो जाएगा। तो ये क्या है, ये बेटा वेदर है। Some days are warm, some days are cool. कुछ दिन का कुछ पार्ट ठंडा होता है, दिन का कुछ पार्ट गर्म होता है। तो ये थोड़े थोड़े टाइम पे जो चेंज हो रहा है, इसे हम लोग वेदर बोलते हैं। It may rain और सम डेज, जैसे मैं बोली कि कभी कभी क्या होता है, अचानक से बारिश होने लगती है, this is called the weather. इसे भी क्या कहते हैं हम लोग, मौसम कहते हैं। Change in weather is caused by the sun, wind, clouds and rain. अब एक बात आप लोग याद रखिएगा कि मौसम में चेंज क्यों होता है, मौसम क्यों बदलता है। तो बेटा इसका रीज़न है सन, सूरज निकल गया, बहुत तेज़ से धूप हो गई तो क्या होगा, गर्म मौसम होगा। सूरज नहीं निकला है, सूरज छिपा हुआ है तो क्या होगा, ठंडा मौसम होगा। हवा हवा तेज़ चलती है, कभी स्लो चलती है, कभी बिल्कुल नहीं चलती है, तो इससे क्या होता है, मौसम इफेक्टेड होता है। ऐसे ही क्लाउड्स हैं, बादल हो जाएँगे, कभी बादल नहीं रहेंगे तो बारिश होगी और बारिश नहीं होगी। तो ये सब क्या है, थोड़े थोड़े टाइम पे जो चेंज होते हैं उन्हें हम क्या कहेंगे, वेदर। अब यहाँ पे कुछ फिगर दिए हुए हैं, आप इसको देख करके और पहचानिए कौन सा सीजन है, ठीक है। ये क्या है, सीजन या वेदर हम बताएंगे इसमें कौन सा है। तो यहाँ देखिए बहुत तेज़ से धूप है और कोई पानी पी रहा है, तो कौन सा मौसम होगा बेटा, हम कह सकते हैं इसको क्या कह सकते हैं, हॉट, ठीक है। ये क्या है, वेदर है, हॉट वेदर है। यहाँ पे देखिए बारिश हो रही है और किसी ने छाता ले रखा है, ठीक है, अम्ब्रेला लेके एक बच्चा खड़ा है, तो ये कौन सा वेदर हो गया बेटा? रैनी। बारिश हो रही है तो रैनी। यहाँ पे बिजली कड़क रही है, ठीक है, बारिश होने वाली है, तो इसको हम क्या कह सकते हैं, आ, या बादल दिख रहा है हमको, तो क्या कह सकते हैं? क्लाउडी, है ना। सन हमको क्लियरली नहीं दिख रहा है ना, काले काले बादल दिख रहे हैं, तो कौन सा वेदर हो गया? क्लाउडी। यहाँ पे देखिए कोई आग सेंक रहा है, आग सेकने का मतलब क्या? ठंड होगी, स्वेटर पहने हुआ है, है ना, तो ये कौन सा वेदर हो गया बेटा? Cold weather. तो hot, rainy, cloudy and cold, ये सब क्या है? वेदर है। अब इससे रिलेटेड यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं, ये आपको खुद से करना है, बट मैं आपको बता दे रही हूँ। What kind of weather is it today? आज का मौसम कैसा है, ठीक है, इसको आपको यहाँ लिखना है। आज का मौसम कैसा था? शनि था, दिन में धूप था ना, तो हम लिख सकते हैं sunny. How was the weather yesterday? कल का मौसम कैसा था? तो कल अगर ठंडक थी तो हम क्या लिख सकते हैं? Cold. What type of weather do you like? आपको कौन सा वेदर बहुत ज़्यादा पसंद है? धूप वाला वेदर पसंद है या बारिश पसंद है या ठंडा पसंद है, गर्म पसंद है? तो जैसा वेदर आपको पसंद है आप ऐसे यहाँ पे फिल कर सकते हो, हॉट, कोल्ड, ठीक है, कुछ भी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, what kind of cloth do you wear these days when you go to school? आप जब स्कूल जाते हो तो आप कैसे कपड़े पहनते हो? ऑब्वियसली आप लोग यूनिफॉर्म पहनते हो, है ना, आप लोग स्कूल का यूनिफॉर्म पहन के स्कूल जाते हो। तो ये आपके क्वेश्चंस के आंसर है, इसको आप लोग अपने अपने बुक में पेंसिल से फिल कर लीजिएगा। तो हम लोगों ने वेदर समझ लिया है। वेदर क्या है? जो शॉर्ट टाइम के लिए होता है, थोड़े समय के लिए होता है और जल्दी जल्दी चेंज हो जाता है, उसे क्या बोलते हैं बेटा? वेदर बोलते हैं। Now seasons, अब हमको क्या पढ़ना है? सीजन। सीजन मीन्स भी मौसम होता है। अब देखिए, the weather can be hot, sunny, cloudy, windy, cold और रैनी। जो मौसम होगा वो गर्म हो सकता है, धूप वाला सन निकला हुआ है तो क्या होगा? सनराइज है तो उसे क्या कहेंगे? सनी। क्लाउडी, बादल है तो क्लाउडी, विंडी हवा चल रहा है, कोल्ड ठंडा, रैनी बरसात। तो ये सब मौसम हो सकते हैं जो तुरंत तुरंत चेंज हो सकते हैं, कुछ आवर्स में, कुछ मिनट्स में, कुछ डेज में। When one type of weather continues for many days, it call it season. We call it season. Underline करिएगा इतने बातों को और तुरंत लर्न कर लीजिए। When one type of weather, जब एक ही तरह का मौसम बहुत दिन तक रहता है या कुछ महीनों तक रहता है तो उसे हम क्या कहते हैं? सीजन कहते हैं। There are five different season in a year. एक साल में पांच अलग-अलग मौसम होते हैं, ठीक है। कोई पूछे how many season are there in a year, तो there are five main season in a year. एक साल में पांच मौसम होते हैं। कौन कौन से मौसम हैं? They are winter, spring, summer, monsoon and autumn. तो आपसे कोई पूछे कितने सीजन हैं, आप बताओगे there are five seasons. उनका नाम बताओ बच्चों, तो आपसे क्या पूछा जाएगा? नाम अगर पूछा जाएगा तो आप लोग winter, spring, summer, monsoon and autumn.
तो विंटर में ठंडी, स्प्रिंग वसंत, समर गर्मी, मानसून बरसात एंड आटम मीन्स पतझड़, जब पेड़ के पत्ते झड़ जाते हैं। आगे देखिए, different types of flowers, fruits and plants grow in each season. हर एक सीजन में, प्रत्येक सीजन में अलग-अलग मौसम होता है और अलग-अलग टाइप के पौधे उगते हैं। जैसे हम बारिश में कहते हैं ना पैडी की खेती की जाती है, धान की खेती, ठंडक में गेहूं की खेती होती है, ऐसे ही बस-, बसंत में हम देखते हैं स्प्रिंग सीजन में बहुत सारे फ्लावर्स ग्रो करते हैं। तो अलग-अलग सीजन में अलग-अलग, अ, सीजन के अकॉर्डिंग बहुत सारे प्लांट्स ग्रो करते हैं। We wear different types of clothes and eat different types of food depending on the season. इसके अलावा अलग-अलग सीज़न में हम लोग अलग-अलग टाइप के कपड़े पहनते हैं, अलग-अलग तरह का खाना पसंद करते हैं। जैसे ठंडक में हम लोग वुलन क्लॉथ्स पहनते हैं, समर में हम लोग कॉटन क्लॉथ्स पहनते हैं, है ना। अगर बारिश में हमको बाहर जाना होता है तो हम क्या पहनते हैं, हम लोग, अ, अम्ब्रेला लेके जाते हैं, हम लोग रेनकोट पहनते हैं, है ना। तो अलग-अलग कपड़े भी पहनते हैं। Let us learn more about each season. अब हमको हर एक सीजन के बारे में अलग-अलग स्टडी करना है। फाइव सीजन है तो पांचों सीजन को हम लोगों को पढ़ना है। उस, उस मौसम में हमको क्या खाना पसंद होगा, क्या पहनना पसंद होगा एंड कैसा हमको फील होता है। सो, सबसे पहला सीजन है बेटा विंटर सीजन। विंटर सीजन मतलब सर्दी का मौसम जो अभी चल रहा है, कंटिन्यू है ना विंटर सीजन। सो देखिए, it is very cold during winter. Winter के मौसम में, ठंडी के मौसम में बहुत ठंडी लगती है, बहुत ठंडा होता है। We wear woollen clothes. सारे लोग, हम लोग क्या पहनते हैं, वुलन क्लॉथ्स पहनते हैं। वुलन क्लॉथ्स मतलब ऊनी कपड़े। We like to drink hot drinks. हमको गरम गरम चीज़ें पीना पसंद होता है, जैसे सूप, हॉट मिल्क और टी। ठीक है, हम लोग क्या पीना पसंद करते हैं बेटा, हम लोग, अ, गरम चीज़ें पसंद करते हैं पीना, जैसे चाय हो गया, कॉफ़ी हो गया, सूप हो गया, दूध हो गया गरम गरम, है ना। ये सारी चीज़ें हम ज़्यादा प्रेफर करते हैं। तो विंटर सीजन समझ के आप लोग, बहुत ठंडक होती है, हम लोग वुलन क्लॉथ्स पहनेंगे, खाने पीने में हमको गरम गरम चीज़ें ज़्यादा पसंद होती हैं, हम लोग चाय, कॉफ़ी, टी, हॉट मिल्क, ये सारी चीज़ों को ज़्यादा प्रेफर करते हैं। Now second season है स्प्रिंग सीजन। विंटर सीजन के बाद आता है स्प्रिंग सीजन, आप फरवरी मार्च में देखते होंगे। अब देखिए, beautiful flowers bloom during spring. याद रखिएगा, सुंदर सुंदर फूल खिलते हैं स्प्रिंग सीजन में। अभी जो ठंडी के बाद आएगा फरवरी मार्च के महीने में, उसको हम क्या बोलते हैं, स्पेशली आपका फरवरी में देखते हैं आप लोग, बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर्स निकलते हैं ना। इसके बाद गर्मी में फिर फ्रूट्स लग जाते हैं, आम वाम का फल आपको मिलने लगता है। तो इस सीजन में, स्प्रिंग सीजन में, जिसको वसंत ऋतु कहा जाता है, इस सीजन में बहुत सुंदर सुंदर फ्लावर्स खिलते हैं पेड़ों पे। New leaves grow on trees and पेड़ों पे नए पत्ते भी निकलने लगते हैं। The weather is very pleasant. और मौसम जो होता है बहुत सुहावना और बहुत प्यारा मौसम होता है। किस सीजन में? स्प्रिंग सीजन में। तो आपसे कोई पूछे प्लीजेंट सीजन किस मौसम में होता है, तो आप लोग बताओगे तुरंत क्या, स्प्रिंग सीजन में।
Now third third देखिए समर सीज़न। अब कौन सा मौसम आ गया? समर सीज़न, गर्मी का मौसम। गर्मी का मौसम आप सबको पता है कैसा होता है। It is very hot in summer. गर्मी में बहुत ज़्यादा गर्म फील होता है ना हमको, हॉटनेस बहुत ज़्यादा फील होती है, हम लोग कॉटन क्लॉथ्स पहनते हैं। We wear cotton clothes to keep our self cool. अपने आप को ठंडा रखने के लिए हम लोग कॉटन कपड़े पहनते हैं, हल्के हल्के कपड़े और कॉटन के क्लॉथ जो होते हैं वो पसीना भी सोख लेते हैं बहुत ज़्यादा। वी यूज फैंस, कूलर्स, और हम लोग क्या यूज करते हैं, फ़ैन यानी कि पंखे यूज करते हैं, कूलर यूज करते हैं, जिससे हमको हवा लगे, हमको ठंडक फील हो थोड़ा सा, क्योंकि बहुत ज़्यादा धूप होती है, बहुत ज़्यादा गर्मी होती है। अब हमको खाने में क्या पसंद होगा? We like to eat ice cream, watermelons and have cold drinks. तो हम लोगों को पसंद होता है क्या उस टाइम पे? आइसक्रीम खाना पसंद होता है, वाटरमेलन्स, कुकम्बर्स, ठीक है, ज़्यादा हम इस इन सारे फ्रूट्स को प्रेफर करते हैं। इसके अलावा कोल्ड ड्रिंक पीते हैं, आप सबको भी पसंद होगा कोल्ड ड्रिंक, आइसक्रीम। तो देखिए अब क्या देखेंगे आगे कौन सा सीजन है, ऑटम सीजन। नेक्स्ट सीजन कौन सा है बेटा? Autumn season. Autumn season means होता है पतझड़ का मौसम। In autumn the weather is neither hot nor cold. याद रखिएगा पतझड़ के मौसम में ना तो मौसम बहुत ज़्यादा गर्म होता है, ना ही बहुत ज़्यादा ठंडा। Most of the trees shed their leaves during autumn. बहुत सारे पेड़ जो होते हैं वो पतझड़ के मौसम में अपने पत्तों को गिरा देते हैं। पतझड़ नाम से ही पता चल रहा, पत, पत मीन्स पत्तियां एंड झड़ मीन्स झड़ जाना। तो ऑटम मीन्स होता है पतझड़, जिसमें क्या होता है मौसम, इस मौसम में सारे पेड़ अपने पत्तियों को गिरा देते हैं। तो ये हो गया आपका तीसरा, चौथा season. Now the last, last कौन सा है बेटा? मानसून सीजन। लास्ट सीजन है आपका पांचवा, monsoon season. In monsoon season it rains the most. Monsoon यानी कि बारिश के मौसम में बहुत ज़्यादा बरसात होती है। The sky is covered with dark clouds in this season. इस मौसम में जो आसमान होता है उस पर काले काले बादल छाए रहते हैं। We wear a raincoat और take an umbrella when we go out. जब हमको बाहर जाना होता है तो हम लोग रेनकोट पहन लेते हैं या अम्ब्रेला लेकर के जाते हैं बाहर, जिससे हमको बारिश में भीगना ना पड़े। We can wear uh, thunder and see, uh, we can hear thunder and see lightning in the sky on a cloudy day. आकाश में जब काले काले बादल होते हैं, कभी कभी हम क्या देखते हैं, बिजली चमकती है, आकाश बहुत तेज से गरजता है और हम लोग डर भी जाते हैं, है ना। तो आप लोगों ने भी सुना होगा बादल के गरजने की आवाज़ एंड बिजली के कड़कने की आवाज़ सुना होगा ना, और देखा भी होगा। तो ये ऐसा कब देखने को मिलता है? बारिश के सीजन में। आगे देखिएगा, sometimes we also see a rainbow in the sky after it rains. And कभी-कभी हमको एक बहुत सुंदर सा रेनबो देखने को मिलता है आकाश में। रेनबो क्या होता है? जिसमें सेवन कलर्स होते हैं और जब बारिश हो जाती है तो बारिश होने के बाद हमको स्काई में रेनबो दिखाई देता है। रेनबो मीन्स होता है बेटा इंद्रधनुष। इसमें सेवन कलर्स होते हैं और ये हमको तभी दिखाई देता है जब बारिश हो जाती है, उसके बाद ऐसा दिखाई देता है ना रेनबो। अब देखेंगे आगे, The rains are important for growing crops. बारिश जो है अनाज के लिए यानी कि खेती के लिए बहुत ज़्यादा उपयोगी होता है। तभी तो अगर जब पानी नहीं पाएँगे पेड़ तो वो ग्रो कैसे करेंगे? आपने फोटोसिंथेसिस पढ़ा था ना पिछले चैप्टर में। फोटोसिंथेसिस में क्या बताया गया था कि plants make their food with the help of carbon dioxide, water, chlorophyll and minerals, ठीक है? इन सारी चीज़ों के हेल्प से पौधे अपना खाना बनाते हैं। तो वाटर जब एक इंपॉर्टेंट फैक्टर है प्लांट्स के खाना बनाने के लिए, वाटर बहुत ज़रूरी चीज़ है। तो वाटर ही नहीं मिलेगा पौधों को तो पौधा खाना कैसे बनाएगा, और खाना नहीं बनाएगा तो वो सर्वाइव कैसे करेगा, ग्रोथ कैसे करेगा, बढ़ेगा कैसे, है ना? तो रेन इस तरह से जो बारिश है वो पौधों के लिए, क्रॉप्स को ग्रो करने के लिए, अनाजों को ग्रो करने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होता है। Without rain the crops get dry up, और जब बारिश नहीं होती है तो जो अनाज होंगे वो सूख जाएँगे। कहते हैं ना ड्रॉट हो गया है, सूखा पड़ गया है। तो this is all about this chapter. बेटा हमने इस चैप्टर के बारे में जो भी था सारा पढ़ लिया है। अब हमको एक बार इस चैप्टर को फिर से रिवाइज कर लेना है। तो आपने क्या पढ़ा? पहले weather and season. Weather and season दोनों का मतलब क्या होता है? मौसम। लेकिन अंतर क्या है, जो वेदर होगा वो थोड़े समय के लिए होता है और तुरंत तुरंत चेंज होने लगता है, ठीक है? तुरंत तुरंत क्या होता है बेटा, वेदर चेंज हो जाता है। जैसे आपने देखा कि सनी, कभी धूप हो गया, कभी ठंडा हो गया, हॉटनेस, कोल्डनेस, ये सब क्या है आपका वेदर है। अचानक से बारिश होने लगी, अचानक से आंधी तूफान आ गया, तो ये सब वेदर कंडीशन है। वेदर को हम कह सकते हैं atmospheric condition for short period. Atmosphere का वह कंडीशन जो थोड़े टाइम के लिए होता है उसे हम लोग वेदर कहते हैं। फॉर एग्जाम्पल हम कह सकते हैं सनी है ना, रेनी, कोल्ड, हॉट, ये सब हो गया आपका वेदर। अब देखेंगे सीजन, तो सीजन क्या है? Atmospheric condition for a long period of time. Atmosphere का वह कंडीशन जो ज़्यादा समय तक रहता है, लंबे समय तक रहता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं बेटा? उसे हम लोग कहते हैं सीजन। और सीजन जैसे हम कहते हैं summer season, winter season, rainy season, तो एक साल में पाँच सीजन होते हैं। There are five season in a year, है ना? तो इन पाँचों सीजन को आपने पढ़ लिया है। विंटर सीजन में आपको बहुत ठंडक लगती है, आप वूलन क्लॉथ्स पहनते हो, आप गर्म चीज़ें खाना पीना पसंद करते हो। समर सीजन में आपको बहुत गर्मी लगती है, है ना, आप कॉटन क्लॉथ्स पहनते हो अपने आप को ठंडा रखने के लिए, आप फैन कूलर यूज करते हो, आप ठंडी चीज़ें पसंद करते हो, खाना पीना कोल्ड ड्रिंक प्रेफर करते हो। बात करें स्प्रिंग सीजन, तो स्प्रिंग सीजन जो विंटर सीजन के बाद आता है। एंड एक बार आप ऐसे देख लीजिए कि विंटर सीजन जो होता है बेटा, ये आपके नवंबर से स्टार्ट हो जाता है, दिसंबर जनवरी अभी जो चल रहा है विंटर सीजन है। इसके बाद स्प्रिंग सीजन आएगा फरवरी में, फरवरी मार्च, एंड फिर आपका आता है समर सीजन। तो समर सीजन आपको पता ना, अप्रैल मई जून, ये सब क्या है, समर सीजन है। तो समर सीजन में आप क्या प्रेफर करते हो आपको बता दिया गया। अब आता है ऑटम सीजन, पतझड़ का मौसम, जिसमें पेड़ अपने पत्तियों को गिरा देते हैं, है ना।
आगे देखते हैं मानसून। मानसून मीन्स क्या होता है बेटा? बारिश का मौसम। जुलाई अगस्त में, जून जुलाई में बहुत बारिश होती है ना, तो ये मानसून सीजन है, इसमें खूब ज़्यादा बारिश होती है। इसमें हम लोग अपने आप को कवर करने के लिए बाहर निकलते हैं तो हम लोग रेनकोट पहनते हैं, अम्ब्रेला लेकर के बाहर जाते हैं ना, और हमको बिजली कड़कते हुए दिखाई देती है और बादल गरजते हुए दिखाई देते हैं, सुनाई देते हैं, है ना, दिखाई नहीं देते हैं, बादल गरजते हुए सुनाई देते हैं। और बारिश होने के बाद हम लोग स्काई में क्या देखते हैं? रेनबो देखते हैं। तो आपका पूरा चैप्टर खत्म हो गया है। आप लोग वीडियो को दो तीन बार देख करके अच्छे से चैप्टर को समझ लेंगे। एंड नेक्स्ट वीडियो लेक्चर में मैं आपको इस चैप्टर का एक्सरसाइज करवाऊंगी। ओके बेटा, thank you.